अब से पहले लिखेंगे, d dx of f of x, दोनों साइड differentiate कर देखना, ताकि आपको एक बार में ही बात पूरी अच्छे से समझना है, दोनों साइड differentiate कर देखना, लेफ्ट हैंड साइड का derivative होगा, f dash x, राइट हैंड साइड में जो फर्स्ट टर्म हैं, उसमें question true लगेगा, 2 plus cos x whole square, 2 plus cos x, derivative of 4 sin x is 4 cos x minus 4 sin x into derivative of denominator 0, और cos x का है, minus sin x, minus x का derivative है 1, अब इसको simplify करना पड़ेगा, सबसे बेले, यह जाएगा, 8 cos x plus 4 cos square x, यहाँ minus into minus plus 4 sin square x, upon 2 plus cos x, whole square minus 1, 8 cos x, आप mute कर ले, plus, देखें किसकी पास से आवाज आरी, mute कर लीजे प्रीज, अधित, आप mute कर लीजे प्लीज, अधित, आप mute कर लीजे प्लीज, एल्सियम, 2 plus cos, whole square, आप, बोलो आर्यन क्या बुल्ड़ें, विटा, कॉछा कोछा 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 आपक हाई, कुछा कॉछा कोछा कोछा काउच्छे कउपिक हाई, ये question f of x is equal to 4 sin x upon 2 plus cos x minus x is an increasing function in 0 to 5 by 2 8 cos x plus 4 commonly a cos square x plus sin square x 1 so 4 into 1 is 4 minus 2 plus cos x whole square 2 square plus cos square x plus 2 into a into b whole upon 2 plus cos x whole square 4 4 cancel आप देखलो 8 cos x minus cos square x minus 4 cos x upon 2 plus cos x whole square 8 cos x minus 4 cos x 8 cos x में से 4 cos x minus किया अब इसमें से cos x common ले लें क्योंकि most factorized form में लाना है पूर मैंस में ले लेना हैं स्टार्टिंग की हा सर यह स्टार्टिंग की बता दीजे सर वो थुड़ा यह इसका derivative करना है देखो दोनों साइट differentiate कर दी इसका differentiation करना और इसका करना है इसके differentiation में quotient true लगेगा और x का derivative 1 हो जाएगा इसमें quotient true numerator upon denominator का rule लगाना अपने को 4 sin x upon 2 plus cos x में 2 plus cos x आपनों फॉर्मूला लगाया exactly फॉर्मूला लगाया ठीक है यह सर यह आगया अपने लास्ट अपने पास आगया बच्चो f dash x is equal to this much 4 cos x into 4 minus cos x upon 2 plus cos x whole square अब अपने को critical points find करने के लिए to find critical points critical points अगर अपने को find करना है तो हम सब को 0 रखते हैं numerator को भी 0 रखते हैं denominator को भी 0 रखते हैं तो यह रखते हैं एक cos x को 0 4 minus cos x को 0 और 2 plus cos x को भी 0 रखते हैं दिनोमिनेटर को पर cos x cannot be 4 क्योंकि cos x की maximum value ही 1 होती है तो cos x की value कभी भी 4 नहीं हो सकती तो cos x 4 नहीं हो सकता तो यह cannot be 0 यह कभी भी 0 नहीं होगा अगर यह कभी भी 0 नहीं होगा तो यह इसका point x की value नहीं निकलेगी क्योंकि यह कभी 0 होगा नहीं तो x की ऐसी कोई value exist नहीं करें cos x की value minus 2 तो cos x की value minus 2 भी नहीं होती है क्योंकि cos x की value कहां से कहां तक होती है तो cos x की value होती है minus 1 से लेके plus 1 तक और ऐसे ही किसकी value होती है sin x की value होती ही minus 1 से plus 1 तक तो cos x ना minus 2 हो सकता है और cos x 4 भी नहीं हो सकता इसलिए ये वाला part this 4 minus cos x cannot be 0 2 plus cos x cannot be 0 ये कभी भी 0 नहीं होंगे तो फिर कौन सी बात जीरो हो सकती है तो फिर one and only one thing कॉसेक्स यह कॉसेक्स जीरो हो सकता है अगर यह कॉसेक्स जीरो हो जाता है तो कॉसेक्स का अगर आप ग्राफ जानते हो तो वरना मैं आपको और बेसिक आइडिया भी दूँगा यह Cosix का graph होता है Sin X और Cosix में difference है Sin X का graph जो है वो यह यह चलता है घ्यान से लेखे क्या खास बात है? दोनों दिखने में एक जैसे है पर दोनों में क्या difference है? कि साइन यहां से start होता है दोनों के intersection से क्यों? क्योंकि साइन 0 0 होता है साइन जीरो डिगरी इस जीरो तो जीरो के लिए इसकी वैल्यू जीरो आती है कॉस जीरो के लिए क्या आती वैल्यू तो कॉस जीरो डिगरी की वैल्यू होती ही वन इसलिए ये वन से स्टार्ट होता है ये साइन वाला स्टार्ट होता है 0 के लिए 0 value तो यहां से start होता है और Corsex का यहां से start होता है तो Corsex कहां-कहां 0 हो रहा है तो Corsex 0 होता है यहां पे लास्ट यर आपने trigonometric equations पढ़ी होगी तो उसमें भी यही बात थी कहां-कहां 0 होता है सबको अटकरी क्या है वाज सबको आ रहना संस्कृति हां सर आ रही है तो वह कहीं का नेटवर केसा होगा विटा आ रही है तो फिर मैं वापस एक बार ब्रीफ कर दूंगा आपको आप चिंता नहीं करो कॉस ध्यान से देखो कॉस कहा कहा जीरो हो रहा है कॉस जीरो हो रहा है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर एक्स की वैल्यू कितनी होती है तो यह वाला जो वन फॉर्थ क्वाडरेंट है यह जो एक क्वाडरेंट है तो यह क्वाडरेंट यह एंगल होता है पाई बैटू ये वाला एंगल pi by 2 में pi add कर दोगे तो ये हो जाएगा 3 pi by 2 ये वाला हो जाएगा minus pi by 2 ये वाला हो जाएगा minus 3 pi by 2 तो cos कहां कहां 0 हो रहा है ये अपने को clear हो गया cos x is 0 cos x 0 होगा when x is odd pi by 2 जब जब cos x की value odd pi by 2 है तो odd pi by 2 कहां कहां हो रही है तो x की value odd pi by 2 कौन कौन सी होगी एक तो होगी plus minus pi by 2 plus minus 3 pi by 2 plus minus 5 pi by 2 अब हमें जो discussion करना है वो discussion का criteria दिया हुआ है हमें discussion का criteria दिया है कि discuss करना है आपको 0 से pi by 2 में इस interval के बाहर नहीं जाना है आपको यह question में given है we are given in the question that whatsoever you wish to discuss you will have to discuss in this interval 0 से pi by 2 पे discuss करना है तो 0 से pi by 2 में आप देखोगे कि 0 से pi by 2 में a की value लाए कर रही है और वो वाली value कौन सी है x की value pi by 2 तो x की value pi by 2 है तो इसका real line बनाएंगे हम इसका real line होगा यहाँ पे minus infinity यहाँ पे plus infinity लेकिन हमको minus infinity से plus infinity पे discussion नहीं करना हमको discussion करना है question में दिया हुआ interval अभी तर जो questions किये थे हमने उनमें intervals दिये नहीं होते थे इसमें आपको interval mention किया हुआ है कि आप 0 से pi by 2 में discuss करें तो हमने interval बना लिया closed interval क्यों closed बनाया क्योंकि हमको closed दिया हुआ था 0 से pi by 2 question खतम होते ही मैं आपकी queries discuss करूँगा सारी queries करूँगा आप चिंता बिल्कुल नहीं करें एक बार मैं फिर अच्छे से समझाऊंगा आपको कोई doubt हो तो 0 से pi by 2 पर ही discuss करना है आपको तो हमारी जो critical values है वो कौन कौन सी है तो हमारी critical values तो pi by 2 है minus pi by 2 है minus 3 pi by 2 है तो हमारी critical value एक इसके अंदर फसी है और दूसी value इधार है minus pi by 2 इस तरफ है वो value फसी नहीं रही है तो हम इसके बीच की कोई value डालेंगे किसके बीच की 0 से pi by 2 की बीच की value कोई भी डाल देंगे तो इसमें अगर इसमें x की value कोई लेंगे x की value first quadrant की value होगी क्योंकि x कैसा angle होगा acute angle होगा 0 से pi by 2 तक 0 से pi by 2 के बीच का कोई angle acute angle होता है acute angle होता है और x कौन से quadrant को belong करेगा it will belong to first quadrant अगर ये first quadrant को belong करेगा तो cos x क्या होगा इस case में cos x क्या होगा cos x first quadrant में positive होता है ठीक है अब जो दूसरी बात है 4 minus cos x ध्यान से सुनिए जो बात है कि 4 minus cos x का क्या होगा तो 4 minus cos x 4 minus cos x क्या होगा positive होगा या negative होगा इसका decision कैसे होगा तो मैं आपको बताता हूँ देखो आप इसमें एक factor ही ये वाला दूसरा factor ही ये वाला तीसरा factor ही ये वाला तो 4 minus cos x भी positive होगा क्यों positive होगा क्योंकि cos x की max value क्या है max value of cos x is 1 अगर max value 1 है यह तो 4 minus cos x है तो 4 minus cos x हमेशा positive होगा और denominator ध्यान से देखवा आप denominator क्या चीज़े 2 plus cos x whole square और यह being square है यह भी हमेशा positive होगा तो इसका मतलब से कि जो f dash x है f dash x क्या चीज़े है हमारा f dash x हमारा है cos x into 4 minus cos x upon 2 plus cos x whole square यह greater than 0 होगा equal to भी हो सकता है इसका पर in कौन सा interval दिया हमको 0 से 5 by 2 अगर यह interval दिया है 0 से 5 by 2 तो इसलिए therefore f of x is an increasing function in close interval 0 to 5 by 2 यह इसका solution यह इसका solution है यह यह इसका愛 झाल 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 झाल